दिशा पाटनी से ब्रेकअप क्या हुआ, Tiger Shroff ने तो श्रद्धा कपूर के लिए अपना प्यार उड़ेल कर रख दिया। पिछले दिनों ये खबर आई थी कि टाइगर और दिशा का छह साल पुराना रिश्ता टूट गया है। बताया गया कि दिशा टाइगर से शादी करना चाहती थी, जबकि टाइगर इसके लिए तैयार नहीं थे। दिशा की काफी मिन्नतों के बाद भी टाइगर ने शादी के लिए हामी नहीं भरी। लेकिन एक तरफ दिशा जहां रिश्ता टूटने के गम से नहीं उबर पा रही, तो दूसरी तरफ टाइगर ने श्रद्धा कपूर के लिए अपना हाल दिल बयां कर दिया है। हाल ही में टाइगर कॉफी विद करण में पहुंचे थे, जहां करण जौहर ने टाइगर से सीधा सवाल किया कि उनका रिलेशनशिप स्टेटस क्या है, क्या वो दिशा पाटनी को डेट कर रहे हैं। इस पर टाइगर ने जवाब दिया कि हम बस बहुत अच्छे दोस्त हैं, जैसा कि हम पहले हुआ करते थे। इसके बाद करण जौहर ने कहा कि हर संडे आप दोनों को साथ में रेस्टोरेंट में स्पॉट किया जाता था। इस पर टाइगर ने कहा, शायद हम दोनों को एक जैसा खाना पसंद है, इसलिए। इसके बाद टाइगर ने अपने दिल का हाल बताया। टाइगर ने खुलासा किया कि वो श्रद्धा कपूर को पसंद करते हैं और उनके प्रति आकर्षित होते हैं। टाइगर ने कहा, मैं सिंगल हूं और मैं किसी की तलाश कर रहा हूं और मैं हमेशा से श्रद्धा कपूर की तरफ आकर्षित रहा हूं। मुझे लगता है कि वो बहुत शानदार हैं। टाइगर का ऐसा बोलना काफ़ी हैरान कर देने वाला था। वैसे आपको बता दें कि टाइगर ने अपने करियर में सबसे ज़्यादा फिल्में श्रद्धा कपूर के साथ ही की हैं। दोनों ने साथ में तीन फिल्में की हैं। इससे पहले खबर आई थी कि टाइगर आकांक्षा शर्मा को डेट कर रहे हैं। करण जौहर के शो पर वैसे भी कई जोड़ियां बनी हैं। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट के रिश्ते की शुरुआत इसी शो से हुई। कटरीना कैफ और विकी कौशल का रिश्ता भी इसी शो से बना। अब टाइगर ने भी अपने प्यार का इजहार कर दिया है। अब देखते हैं कि क्या यहाँ से टाइगर और श्रद्धा कपूर के प्यार की शुरुआत होगी। वेल, आपको क्या लगता है? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।